हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको कमेंट बॉक्स में जाना है। आपको किसी भी ऑनर्स पेपर या सब्सिडरी पेपर या किसी भी सब्जेक्ट का बुक चाहिए तो कमेंट बॉक्स उसका नाम लिख कर दो। इस चैनल के माध्यम से आपको निःशुल्क दिए जाते हैं, जिसके एक भी रुपये नहीं लिए जाते। और परीक्षा हॉल में प्रवेश करने से पहले आप हमारे द्वारा दिए गए सभी प्रश्नों को देख लेना, तो ही आप एग्जाम हॉल में प्रवेश करना, ठीक है, क्योंकि सारे प्रश्न यहीं से छपते हैं, एक भी प्रश्न इधर उधर से नहीं छपते। प्यारे दोस्तों, आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ पर बहुत सारे बेनिफिट मिल रहे हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले मैं आप सभी को यहाँ पर कुछ दिखाना चाहता हूँ, जैसा कि आप सभी यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हो। Thank you so much sir, आपने जो क्वेश्चन बताया वही क्वेश्चन पूछा गया। तो प्यारे दोस्तों, मैं आप सभी को सजेशन देता हूँ, सभी ऑनर्स पेपर और सब्सिडी पेपर का सभी का पाँच पाँच क्वेश्चन दिया रहता है, ठीक है, सभी का मेरे द्वारा पाँच पाँच क्वेश्चन दिया रहता है और वही पाँच क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में सेम टू सेम छपते हैं, सेम टू सेम छपते हैं। एक एक अक्षर आपको वहाँ पर सेम टू सेम देखने को मिलेंगे, एक एक अक्षर, एक एक कॉमा आपको इधर उधर से देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि यहाँ पर आप सभी देख रहे हो, विद्यार्थियों के द्वारा ये कमेंट किया गया है। ये कमेंट एक नहीं है, कम से कम लाखों की संख्या में कमेंट होगा, ठीक है। सभी विद्यार्थियों का एक ही कमेंट आ रहा है, सर आपने जो बताया वही एग्जाम हॉल में पूछा गया, ठीक है। ये एक विद्यार्थियों का कमेंट नहीं, लाखों विद्यार्थियों का कमेंट है, परंतु मैं यहाँ पर कुछ विद्यार्थियों का कमेंट आप लोगों के सामने शेयर कर रहा हूँ। देखिए, आज मेरा एग्जाम था, आज के पेपर में बिल्कुल आपके द्वारा बताए हुए क्वेश्चन आया है। तो प्यारे दोस्तों, आप भी चाहते हो कि एग्जाम में आपसे एक भी प्रश्न ना छूटे और आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है तैयारी का, तो मेरे द्वारा दिए गए सभी प्रश्नों के उत्तर और प्रश्न को आप अपने कॉपी में लिख लो। आइए वीडियो को प्रारंभ करते हैं, शुरू से अंत तक बने रहोगे, ठीक है। Ancient Indian history and culture honours paper three. जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग देखने जा रहे हैं प्राचीन भारतीय इतिहास के कुछ बेहतरीन सवाल। ऑनर्स पेपर थ्री के पहले हम लोग सवाल देखेंगे, फिर ऑनर्स पेपर फोर के सवाल देखेंगे। क्या आप लोगों ने बाहुबली मूवी देखा है? क्या बाहुबली मूवी का एक सीन आप लोगों को याद अवश्य होगा। बाहुबली को कटप्पा ने क्यों मारा? बोले तो कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा? भल्लाल देव बाहुबली का कौन था? भल्लाल देव बाहुबली का कौन था? अभी तक आप लोगों को याद है कि भल्लाल देव बाहुबली का भाई था, ठीक है, भल्लाल देव बाहुबली का चचेरा भाई था। अभी तक आप लोगों को याद है। क्या आपने कभी रटने का प्रयास किया है? क्या ये क्या आपने जब सिनेमा हॉल गया तो क्या आपने रटने का प्रयास किया भल्लाल देव बाहुबली का भाई है, भल्लाल देव बाहुबली का भाई? क्या आपने रटने का प्रयास किया? बिल्कुल नहीं किया। क्या आपने रटने का प्रयास किया? यस या नो में मुझे कमेंट करें, जल्दी से करो, मैं देखना चाहता हूँ। तो उम्मीद है कि आप लोगों में से अधिकांश छात्रों का यही कमेंट आएगा, जी हाँ, मैंने बिल्कुल भी रटने का प्रयास नहीं किया, परंतु मुझे अभी भी याद है और पूरे लाइफ टाइम तक बाहुबली का प्रत्येक सीन मेरे को याद रहने वाला है, क्योंकि मूवी काफ़ी दिलचस्प थी और आपने दिलचस्पी ली, ठीक है। जब मूवी दिलचस्प हो और आप दिलचस्पी ले रहे हो तो आपको लाइफ टाइम तक याद रहने वाला है। तो प्यारे दोस्तों, इन सभी प्रश्नों का उत्तर भी बाहुबली मूवी से भी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प है और हिस्ट्री के प्रोफेसर के द्वारा इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार किया गया है और काफ़ी आसान व सरल शब्दों में तैयार किया गया है। यदि एक बच्चा भी इन सभी प्रश्नों का उत्तर देख ले तो उन्हें सेकेंडों में सेकेंडों में याद होना है किसी भी हालात में और पूरे लाइफ टाइम तक याद रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि सारे प्रश्न आसान शब्दों में तैयार किए गए हैं।
सारे प्रश्न के उत्तर। और मेरे द्वारा दिए गए इन सभी प्रश्नों का उत्तर को आप यदि एग्जाम हॉल में सेम टू सेम लिख देते हैं तो एग्जामिनर भी आपको फुल में फुल मार्क्स प्रदान करते हैं। एनिशियंट इंडियन हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट में एक नंबर भी नहीं काटेंगे। उन्हें भी इंतजार रहता है कि विद्यार्थी मुझे सरल शब्दों में उत्तर दे ताकि मैं उसे फुल में फुल मार्क्स प्रदान करूँ, ताकि यूनिवर्सिटी का नाम ऊँचा हो। तो प्यारे दोस्तों, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सभी सबसे पहले इन सभी प्रश्नों को अपनी कॉपी में लिख लो और वीडियो के अंत में बताऊंगा इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप कैसे सेकंडों में डाउनलोड कर पाओगे। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, सबसे पहले आप सभी इन सभी प्रश्नों को अपने कॉपी में लिखो। मैं आप लोग थोड़ी सी भी मेरा रिस्पेक्ट करते हो तो इन सभी प्रश्नों को लिखो। सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, मौर्य कला की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। मौर्य काल की क्या मुख्य मुख्य विशेषताएँ रही हैं, क्या इनकी खूबसूरती रही, इसके बारे में आपको वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है। और ये प्रश्न प्रश्न जो है, ये प्रश्न जो है लगातार रिपीट होते आ रहे हैं। आप एक बार क्वेश्चन बैंक पलटा को तो देख लो, ये प्रश्न बार बार रिपीट होते आ रहे हैं और इस बार भी पूछे जाएंगे, ठीक है, इस बार भी पूछे जाएंगे क्योंकि हिस्ट्री के प्रोफेसर के द्वारा ये सारे प्रश्न और उत्तर तैयार किए जा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, उत्तर तो आपको मिलेंगे ही, परंतु मैं थोड़ा सा झलक दे दूं इन सभी प्रश्नों के उत्तर का ताकि आप हमें अपडेट हो सके। मौर्य कला की जब बात आती है तो सबसे पहले यहाँ पे मौर्य, ये मौर्य शब्द आया कहाँ से? तो मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य पाँच साल की उम्र से ही ये अपने बुद्धि का परिचय जो है देने लगे और इनके बुद्धि का परिचय दूर दूर तक फैलने लगा, ठीक है, एक वायु की तरह फैलने लगा। और चाणक्य, जी हाँ चाणक्य, जिनका दूसरा नाम कौटिल्य है और तीसरा नाम विष्णुगुप्त है। चाणक्य जैसे गुरु यदि आपके लाइफ में आए, चाणक्य जैसे टीचर आपके लाइफ में आए तो आपको चंद्रगुप्त मौर्य बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो चंद्रगुप्त मौर्य को एक शासक के रूप में लाया कौन? चाणक्य। बोले तो किंग मेकर, चाणक्य को हम लोग किंग मेकर भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो एक चाणक्य, बहुत सारे इतिहासकारों का कहना है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है घनानंद का पुत्र है, घनानंद की वाइफ का नाम था मूड़ा और उसी का पुत्र है चंद्रगुप्त मौर्य, जिसलिए इसका मूड़ा से मौर्य बना, चंद्रगुप्त मौर्य बना। परंतु सभी इतिहासकारों का अलग अलग मानना है, उनकी बातों को ध्यान नहीं रखेंगे हम लोग। सिर्फ हम लोगों को ये बात ध्यान में रखना है कि पाँच साल का एक बच्चा को एक चाणक्य नाम का गुरु मिलता है, एक टीचर मिलता है जिसे चंद्रगुप्त मौर्य बनाता है। और आप लोगों ने सुना होगा सिकंदर महान के बारे में। सिकंदर महान के बारे में ये सुना होगा कि सिकंदर ने आधी से अधिक दुनिया को जीत लिया था, आधी से अधिक दुनिया को जीत लिया था। परंतु यहाँ पर क्वेश्चन मार्क कौन लगाया? हमारे चंद्रगुप्त मौर्य। क्यों क्वेश्चन मार्क लगा? क्योंकि सिकंदर महान के चरम यानी कि पांच सेनापति उनके साथ में हमेशा चला करते थे, ठीक है। एक था एनासिक्रेटिस, इसके बाद एक था आ, क्या कहते हैं सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर की जब हम बात करें तो सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच एकदम भयावह युद्ध चला, काफ़ी महीनों तक युद्ध चला।
जिसमें सेल्यूकस निकेटर की हार हो जाती है। सेल्यूकस निकेटर को यह लगता है कि मैं सिकंदर का सेना सेनापति हूँ, सेना नहीं सेनापति हूँ, फिर भी मैं एक छोटे से शासक से हार जाता हूँ, कहीं ना कहीं इसमें कुछ तो खास बात है। तो सेल्यूकस निकेटर इससे क्या करता है, रिलेशनशिप बना लेता है। रिलेशनशिप क्या बनाता है, ये अपनी पुत्री का शादी चंद्रगुप्त मौर्य से करवा देता है और चंद्रगुप्त मौर्य इसके बदले क्या लेता है, दहेज में सेल्यूकस निकेटर से कुछ राज ले लेते हैं और कुछ राज लेकर एक महान सेना बनाकर ये पूरे भारत को जीत लेता है। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। तो जितना तय है, क्योंकि इनके पीछे चाणक्य जैसे गुरु का हाथ है दोस्तों। तो इसके बारे में हम लोग काफ़ी अच्छे से उत्तर लिखे हुए हैं और उसे आप पढ़ोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा और उत्तर जैसे जैसे पढ़ोगे ना लगेगा कि हम कोई मूवी देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, उम्मीद करता हूँ पहला क्वेश्चन आप लोगों ने लिख रखा होगा। मैं थोड़ा सा झलक देता जा रहा हूँ, ठीक है, सभी प्रश्नों का झलक देता जा रहा हूँ। स्तूप के ऐतिहासिक एवं वास्तुगत विशेषताओं का परीक्षण करें, यह प्रश्न भी लिख लोगे। स्तूप के ऐतिहासिक, स्तूप के क्या इतिहास रहे हैं, उसके वास्तुगत क्या रहे हैं, उसके बारे में आपको उनकी जो विशेषताएं हैं उसके बारे में परीक्षण करना है। तो जब भी स्तूप की बात आती है तो प्यारे दोस्तों स्तूप नाम काफ़ी ज़्यादा फेमस है। जिस तरह हम लोगों में मंदिर, हिंदू धर्म में मंदिर, मुस्लिम में मस्जिद और क्रिश्चियन में चर्च, उसी प्रकार बौद्ध धर्म में ना स्तूप शब्द को काफ़ी ज़्यादा सम्मान दिया गया है, ठीक है। और बौद्ध धर्म की जब बात आती है तो बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन, और माता के नाम महामाया, ठीक है, नहीं महाप्रजापति गौतमी। गौतम बुद्ध के माता का नाम क्या था? महाप्रजापति गौतमी, और उनके मौसी का क्या नाम था? तो महामाया, ठीक है। और इसकी जब मतलब क्या कहते हैं प्यारे दोस्तों, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ, ठीक है। और इन मतलब ये छः साल की तपस्या में, मान के चलो गौतम बुद्ध जब छः साल की तपस्या में भगवान बन सकते हैं, तो क्या आप तीन साल की तपस्या नहीं कर सकते हो अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाने के लिए? तो प्यारे दोस्तों मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग पढ़ाई को सुचारू रूप से जारी कर दो, ठीक है। छः साल में कोई इंसान भगवान बन सकता है, तो आप तीन साल के यदि अच्छे से तैयारी कर लेते हो कर लेते हो तो कुछ भी आप कर सकते हो लाइफ में, कुछ भी बोले तो कुछ भी, परंतु ईमानदारी पूर्वक स्टडी करना होगा आपको। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, मतलब गौतम बुद्ध की बात कर रहे हैं, तो गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे और बौद्ध धर्म में जो सबसे पवित्र स्थल स्तूप को ही माना जाता है। इसके बारे में मैंने काफ़ी अच्छे ढंग से उत्तर बनाया है आप लोगों के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपका मथुरा कला की मुख्य विशेषताओं का मूल्यांकन करिए, ये प्रश्न को भी आप सभी लिख लोगे। चौथा क्वेश्चन है अजंता गुहाओं के ऐतिहासिक महत्व पर प्रकाश डालें। अजंता गुहा का क्या है ऐतिहासिक महत्व, इसके बारे में आपको इसके सिर्फ महत्व आपको बताना है। इसका तो गुप्तकालीन मंदिर, गुप्त काल की बात की जा रही है यहाँ पर, तो गुप्त गुप्त काल के संस्थापक कौन है? श्री गुप्त, ठीक है। और सोने के सिक्के सबसे अधिक चलाए गए थे गुप्त काल में, और सबसे शुद्ध सोने के सिक्के के कौन काल में चलाए गए थे?
तो गुप्त काल में सोने के, कुषाण के वंश में, कुषाण काल में जो है सबसे शुद्ध सोने के सिक्के चलाए गए थे और गुप्त काल में सबसे सोने, सबसे अधिक सोने के सिक्के चलाए गए थे और सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए गए थे किन के द्वारा? तो हिंद यूनानी के द्वारा। आपसे प्रश्न किया जा सकता है, एसएससी रेलवे में ये प्रश्न बार बार किए जा रहे हैं, कम से कम पंद्रह बार रिपीट हो चुके हैं ये प्रश्न। अब मैं आप सभी को रिपीट कर दूं, एसएससी रेलवे का भी तैयारी आप में से बहुत सारे छात्र कर रहे होंगे कि सबसे शुद्ध, सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के किसके द्वारा चलाए गए थे? तो आप लोग कुषाण वंश पे टिक करोगे। सबसे अधिक सोने के सिक्के, यहाँ पे शुद्ध नहीं, सिर्फ सोने की बात कर रहा हूँ, शुद्ध की नहीं, तो यहाँ पे सबसे अधिक सोने के सिक्के कौन चलाए थे? गुप्त काल में चलाया गया था। और सबसे पहले सोने के सिक्के किसके द्वारा चलाए गए थे? हिंद यूनानी के द्वारा। तो प्यारे दोस्तों, गुप्त काल के द्वारा सबसे अधिक सोने के सिक्के चलाए गए थे। और मंदिर, मंदिर सबसे ज़्यादा गुप्त काल में ही बनाए गए थे। और विष्णु की पूजा जो है एक तरह से मतलब कहीं ना कहीं विष्णु भगवान को जो है काफ़ी ज़्यादा पब्लिसिटी मिला था गुप्त काल में, ठीक है। इसके बाद पुरातत्व की भाषा और क्षेत्र का वर्णन करें। पुरातत्व की भाषा और क्षेत्र का वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है, तो ये सभी प्रश्न को लिख लोगे। भारतीय पुरातत्व को पुरातत्व को सर जॉन मार्शल के योगदानों का परीक्षण करें। क्वेश्चन नंबर आठवां आपका स्वतंत्रता पूर्व भारतीय पुरातत्व के इतिहास पर प्रकाश डाले। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कोणार्क के सूर्य मंदिर के वास्तुगत विशेषताओं का उल्लेख करें। कोणार्क के सूर्य मंदिर के वास्तुगत विशेषताओं का उल्लेख करें। तो इसका इसका मतलब सूर्य मंदिर को किसने बनाया था? कोणार्क के सूर्य मंदिर को नरसिंह वर्मन, ठीक है। इसके बाद चोल मंदिरों का वास्तुगत विशेषताओं का वर्णन करें। ये सभी प्रश्नों को उम्मीद करता हूँ आप सभी लिख लोगे। यदि कॉपी कलम ना हो तो स्क्रीनशॉट ले लेना। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन पेपर नंबर फोर की ओर चलते हैं। ये सारे प्रश्न आपके इस बार आने वाले हैं, इसमें कतई संदेह नहीं है। क्वेश्चन नंबर पेपर नंबर फोर में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, प्राचीन भारत में राज्य के उद्देश्य एवं कार्यों की विवेचना करें। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपका सप्तांग सिद्धांत की मुख्य विशेषताओं पर प्रकाश डाले। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपका प्राचीन भारत में सभा एवं समिति के गठन एवं कार्यों की विवेचना करें। प्राचीन भारत में सभा एवं समिति, ठीक है, सभा एवं समिति काफ़ी ज़्यादा फेमस रहा है। समिति जो है ये राष्ट्रीय राष्ट्रीय लेवल पर रहे हैं और सभा जो है ग्राम लेवल पर रहे हैं, ठीक है। इसका गणतंत्रात्मक राज्यों की मुख्य विशेषताओं की विवेचना करें। ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, उम्मीद करता हूँ आप सभी लिखते जाओगे। इसके बाद अशोक के प्रशासन का एक विवरण दे। सम्राट अशोक के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ये इन्होंने युद्ध नीति से विराम लेकर बौद्ध धर्म को अपनाकर, जी हाँ, अपने बड़े भाई के पुत्र के द्वारा इन्होंने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली और बौद्ध धर्म को अपनाकर अपने पुत्र और पुत्री को जो है ये प्रचार प्रसार के लिए भेज दिए, क्योंकि इन्होंने कलिंग के युद्ध में काफ़ी ज़्यादा रक्तपात देखा था और इसका हृदय परिवर्तन हो गया, ठीक है। उसके बाद ये कभी लाइफ में दोबारा युद्ध नहीं किया। अशोक को हम लोग प्रियदर्शी भी बोल सकते हैं। अशोक के बहुत सारे अभिलेख धाम भी रहे हैं। गुप्त साम्राज्य के प्रांतीय प्रशासन की विवेचना करें, ये प्रश्न भी लिख लोगे। क्वेश्चन नंबर सातवां का प्राचीन भारत में ग्राम प्रशासन पर प्रकाश ले।
प्राचीन भारत में ग्राम और प्रशासन किस प्रकार रही थी उसके बारे में आपको यहाँ पर बोलने को कहा जा रहा है। इसका क्वेश्चन नंबर आठवां, मंडल सिद्धांत पर कौटिल्य के विचारों की व्याख्या करें। कौटिल्य बोले तो विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त बोले तो चाणक्य, चाणक्य के विचारों की व्याख्या करने के लिए बोल रहा है मंडल सिद्धांत पर। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, मौर्यकालीन नगर प्रशासन पर एक निबंध लिखे, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य का नगर किस प्रकार रहा है, उसके प्रशासन किस प्रकार रहे हैं, इसके बारे में आपको लिखने के लिए कहा जा रहा है। मौर्यकालीन से एक बात और याद आता है, चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आए थे कौन, मेगास्थनीज, जिन्होंने अपनी पुस्तक लिखी थी इंडिका, ठीक है। और इसके बाद इनके राज दरबार में एक और भी था जिनका नाम था विशाखादत्त, जिन्होंने अपनी पुस्तक लिखी थी मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस में आपको चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में काफ़ी सारी जानकारी मिलेगी, तो आप लोग अवश्य पढ़ना इसके बारे में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां होगा, प्राचीन भारत में राज्य की आय के विभिन्न स्रोतों की विवेचना करें। तो प्यारे दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इन सभी प्रश्नों को लिख रखा होगा, ठीक है। अब बात रहा आंसर का, तो डिस्क्रिप्शन में whatsapp group का लिंक है, आप लोग ज्वाइन कर लो और मैं वहाँ पर आप सभी को इन सभी प्रश्नों का उत्तर प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। उत्तर प्रोवाइड करवा दूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करो, ज़्यादा शेयर करोगे तो ही मैं उत्तर प्रोवाइड करवाऊंगा, क्योंकि उत्तर बनाने में मुझे कम से कम एक महीना लगे। क्योंकि महीना क्यों लगे, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आसान शब्दों का यूज करना चाह रहा था ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। मैं आप लोगों की दिक्कतों को ध्यान में रखते हुए इतना ज़्यादा मेहनत कर सकता हूं, तो आप लोग का भी तो थोड़ा सा फर्ज बनता है चैनल पर जो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, whatsapp group ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।